Hello, hi guys, how are you? I am Tiwari. Welcome to to listeners, viewers and subscribers. Guys, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी तैयारी में व्यस्त होंगे। बेटा आज का ये वीडियो जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है चित्रकला के लिए, चाहे आप प्राविधिक कला की तैयारी करें या फिर यूपी में टीजीटी और पीजीटी की तैयारी करें। और पीजीटी में आर्ट वाले सब्जेक्ट की अगर आप तैयारी करते हैं तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट डाटा है। आठ से दस प्रश्न है, लेकिन बेटा ये इतना इंपॉर्टेंट है कि कोई भी आप प्रीवियस ईयर का पेपर उठाएंगे, चार से पाँच प्रश्न हर वर्ष पूछा गया है, चार से पाँच प्रश्न। तो ये चार पाँच मिनट का वीडियो है, दस से बारह प्रश्न है, ये एकदम रट डालना है, ठीक है। और चार से पाँच प्रश्न आपके पक्के हो जाएंगे, उसमें कोई संशय नहीं है। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन बनाया गया, प्रथम भारतीय महिला चित्रकार। तो बेटा प्रथम भारतीय महिला चित्रकार जो हैं इनका नाम है सुनयनी देवी। सुनयनी देवी बहुत बार ऑप्शन में आई हैं, लोग अक्सर गलत करके आए हैं। टीजीटी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है अगर आप आर्ट सेशन में देते हैं, ठीक है। तो सुनयनी देवी पहली भारतीय महिला चित्रकार हैं, ठीक। नेक्स्ट जो दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है वो एन एस बेंद्रे साहब पे आता है। एन एस बेंद्रे बड़ौदा विश्वविद्यालय में प्राध्यापक के रूप में कार्य किए हैं। बड़ौदा विश्वविद्यालय में एन एस बेंद्रे साहब प्रधानाध्यापक के रूप में कार्य किए हैं, ध्यान रखना है, बहुत बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन जो आता है, थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डीपी राय चौधरी, यानी देवी प्रसाद राय चौधरी जो हैं ये मद्रास आर्ट स्कूल में बतौर प्रिंसिपल के रूप में कार्य कर चुके हैं। डीपी राय चौधरी जो है मद्रास आर्ट स्कूल में प्रिंसिपल के रूप में कार्य कर चुके हैं। चौथा मोस्ट इंपॉर्टेंट जो नाम आता है बेटा वो असित कुमार हलधर जी का नाम आता है। असित कुमार हलधर लखनऊ के आर्ट कॉलेज में, लखनऊ लखनऊ के आर्ट कॉलेज में बतौर प्रिंसिपल के रूप में कार्य कर चुके हैं असित कुमार हलधर। और ये आपके सिलेबस में है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। ये जितने भी क्वेश्चंस आज मैं करा रहा हूँ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। 125 में आपको ये देखने को मिलेंगे बार बार, तीन से चार प्रश्न पक्का छपता है 125 में, ठीक है। पेपर कोई भी बने क्वेश्चंस यहीं से पुटअप होंगे। नेक्स्ट जो है क्षितींद्र नाथ मजूमदार। क्षितींद्र नाथ मजूमदार उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी में बतौर शिक्षक के रूप में कार्य कर चुके हैं। नाम है इलाहाबाद विश्वविद्यालय। बेटा इलाहाबाद विश्वविद्यालय में शिक्षण का कार्य क्षितींद्र नाथ मजूमदार ने किया है, जबकि असित कुमार हलधर लखनऊ आर्ट कॉलेज के बतौर प्रिंसिपल के रूप में कार्य कर चुके हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार तो इसका उपनाम ही पूछ लिया गया है, कांगड़ा चित्रकला या फिर पहाड़ी चित्रकला। कांगड़ा चित्रकला का उपनाम है पहाड़ी चित्रकला। और कांगड़ा चित्रकला या फिर पहाड़ी चित्रकला किसके समय में अपने चरमोत्कर्ष पे पहुंची थी, यानी अपने उन्नति के पथ पे आगे बढ़ी थी? तो राजा संसार चंद्र इसके राइट आंसर हो जाएंगे। कांगड़ा चित्रकला या पहाड़ी चित्रकला राजा संसार चंद्र के समय में अपने चरमोत्कर्ष पे पहुंची थी या अपने शिखर पे पहुंची थी। राइट आंसर राजा संसार चंद्र हो जाएगा।
जो अगला स्टेप का क्वेश्चन है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है बेटा। किशनगढ़ शैली चित्रकला जो है ये किसके समय में अपने चरमोत्कर्ष पे पहुंची थी? तो ये सामंत सिंह के समय में अपने पीक पे पहुंची थी। राजा सामंत सिंह के समय में किशनगढ़ शैली चित्रकला जो है ये अपने पीक पे यानी सर्वोत्तम पे पहुंची थी, उन्नति के पथ पे अग्रसर हुई थी। नेक्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार ये रिपीट हुआ क्वेश्चन, ध्यान रखना है, भारत कला भवन। तो भारत कला भवन जो है ये बीएचयू प्रांगण में स्थित है वाराणसी में, ठीक है, बीएचयू प्रांगण में स्थित है वाराणसी में। इसकी स्थापना 1920 में होती है, कृष्णदाय ने की थी, ठीक है, कृष्णदाय ने जो है फाइनली भारत कला भवन की स्थापना बीएचयू प्रांगण में वाराणसी में की थी। एम एफ हुसैन का बहुत बार नाम पूछा गया है, मकबूल फिदा हुसैन इनका फुल नाम है, ध्यान रखना है, फुल फॉर्म क्या है, मकबूल फिदा हुसैन। इनकी मृत्यु कई बार क्वेश्चन में पूछी गई है, तो मकबूल फिदा हुसैन की मृत्यु जो है ये लंदन में होती है, ठीक है, लंदन में इनकी मृत्यु हो जाती है, ध्यान रखना है, डाटा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार रिपीट हुआ है। नेक्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है वो नेशनल आर्ट गैलरी आता है। तो national gallery of modern art पूछा जाता है बेटा, तो national gallery of modern art कहाँ पे स्थित है? तो ये राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र नई दिल्ली में स्थित है। डाटा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है वो ये है कि अपने चित्रों को बिंदी से निर्मित करने का श्रेय, बिंदियों से अपना चित्र बना देते थे, ऐसे प्रसिद्ध चित्रकार कौन थे? तो बेटा बिंदी से चित्र बनाने वाले चित्रकार भारती खेर हैं, ठीक है, भारती खेर इसके राइट आंसर हैं, भारती खेर, बिंदियों से चित्र बनाते थे भारती खेर, ठीक। नेक्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बार बार पूछा जाता है, लखनऊ एक रविंद्रालय बनाया गया है और वहाँ पे एक म्यूरल रखा गया, उस म्यूरल को बनाने का श्रेय किसे जाता है? तो के जी सुब्रमण्यम साहब ने लखनऊ में स्थित म्यूरल को बनाया था, जो लखनऊ के चारबाग स्थित म्यूरल जो है रविंद्रालय पे बनाया गया है, वो है के जी सुब्रमण्यम के द्वारा बनाया हुआ। तो ये थे कुछ 10-12 क्वेश्चंस जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। कोई भी पेपर बनेगा टीजीटी आर्ट का तो उसमें ये फिक्स है क्वेश्चंस पूछा जाएगा, और एक पेपर आप जानते हैं होता है 125 अंकों का होता है, और 125 प्रश्न जो आते हैं उसमें 3 से 4 प्रश्न यहीं से सीधे पूछे जाएंगे। तो ये 10-12 क्वेश्चंस एकदम फिक्स याद करके रखिए, बार-बार रिपीट होते हैं क्वेश्चंस, इन्हीं दसों बारों में से ये क्वेश्चंस पुटअप होते हैं। अगर आपको पता है डायरेक्ट आंसर आप कर सकते हैं, एक भी मिनट आपका टाइम व्यर्थ नहीं जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में, तब तक के लिए जय हिंद।